विद सिटी डेवलपर्स की खास पेशकश, जहांगीर पीर दरगाह से दो किलोमीटर पहले आबादी के बीचों बीच वेंचर, छह हजार रुपए पर स्क्वायर यार्ड नकद या आसान अकसात पर। M
Chairman A18 Telangana News Mohammed Azam Ali.
आदाब नाजरीन, आप सभी का खैर मकदम है A18 Telangana news पर। आज बरोज़ जुमा यानी बतारीख सत्रह मार्च का दिन है। आइए देखते हैं A18 Telangana news का ख़ास खबरनामा। बढ़ते हैं आज की अहम खबरों की जानिब। तेलंगाना में दूसरे दिन भी गैर मौसमी बारिश का सिलसिला जारी रहा और रियासत भर में गरज चमक के साथ फैल गई। तेलंगाना के शुमाली और वसती इलाकों में तेज़ बारिश हुई, बशमूल हैदराबाद में गरज चमक के साथ बारिश हुई। हालांकि गुज़िश्ता रोज़ से इसकी शिद्दत में कमी आई है। हिंदुस्तानी महकमा मौसमियात ने अगले तीन दिनों तक तेलंगाना के कई अजला में येलो अलर्ट जारी किया था। गरज चमक के साथ तूफ़ान का इम्कान है। सत्रह से उन्नीस मार्च तक बारिश होगी। अगरचे तेलंगाना के बाशिंदे गर्मी के पहले मौसम से राहत हासिल करने पर हैरान और ख़ुश थे, लेकिन रियासत के कुछ हिस्सों में ज़ालाबारी की इत्तला मिली, जिससे ज़हीराबाद टाउन में आधे घंटे तक ट्रैफिक में खलल पड़ा। दरें असना विकाराबाद के मारपल्ले गांव में ओलों की शदीद बारिश की वजह से हैरत अंगेज़ सफ़ेदी छाई हुई है। आसाम के वज़ीर आला हिमांता बिस्वा शर्मा, जो कर्नाटक का दौरा कर रहे हैं, ने कहा कि वो अपने रियासत के तमाम मदारस को बंद करने का इरादा रखते हैं, क्योंकि इनके नए हिंदुस्तान में ज़रूरत नहीं थी। इन्होंने कहा कि मैं आसाम से आया हूँ, जहाँ हर रोज़ बांग्लादेश से लोग आते हैं। हमारी सकाफ़त और रिवायात को ख़तरा है। वज़ीर आला ने कहा, हाल ही में दिल्ली में एक टीवी इंटरव्यू में मुझसे पूछा गया कि छः सौ मदारस को बंद करने का मेरा क्या इरादा है। मैंने कहा कि मैंने छः सौ बंद कर दिए हैं, लेकिन मेरा इरादा तमाम मदारस को बंद करने का है। Telangana state public service commission ने जुमा के रोज़ तीन भर्ती इम्तहानात को मनसूख कर दिया है, जिसमें ग्रुप वन का इब्तदाई इम्तहान भी शामिल है, जो सोलह अक्टूबर दो हज़ार बाईस को लिया गया था। कमीशन ने ग्यारह जून को दोबारा ग्रुप एक का इब्तदाई टेस्ट कराने का फ़ैसला किया है। जुमा को यहाँ जारी होने वाले एक बयान के मुताबिक जुमा को बुलाए गए कमीशन के एक खुसूसी इजलास में खुसूसी तहकीकाती टीम की रिपोर्ट का बगौर जायज़ा लेने और अंदरूनी इंक्वायरी के बाद ग्रुप एक ए ई ई और डी ए ओ की भर्ती के इम्तहानात मनसूख करने का फ़ैसला किया गया। बलतरतीब सोलह अक्टूबर दो हज़ार बाईस, बाईस जनवरी दो हज़ार तेईस और छब्बीस फरवरी दो हज़ार तेईस को। बीजेपी के हिमायत याफ्ता उम्मीदवार ए वी एन रेड्डी को चार दिन कबल महबूब नगर रंगा रेड्डी हैदराबाद टीचर्स हल्का इंतखाब में एम एल सी मुंतखब करार दिया गया था। बीजेपी की हिमायत याफ्ता उम्मीदवार को तेरह हज़ार चार सौ छत्तीस वोट हासिल करने के बाद मुंतखब करार दिया गया, जिसने बारह हज़ार सात सौ नौ के जादुई एदाद व शुमार को अबूर किया। किसी दूसरे उम्मीदवार ने पहली तरजीह वोटों की खातिर ख्वाह तादाद हासिल नहीं की। इक्कीस राउंड्स की गिनती के बाद नतीजे का ऐलान किया गया। बी आर एस के हिमायत याफ्ता पी आर टी यू उम्मीदवार चिन्ना केशवा रेड्डी बीसवीं राउंड की गिनती के बाद बाहर हो गए, जबकि कांग्रेस हिमायत याफ्ता उम्मीदवार दूसरे राउंड से बाहर हो गए।
हाँ। न्यूज़।